जय हिंद, नमस्ते, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है समाधान स्टडी यूट्यूब चैनल में। तो ये ट्रिक नंबर थ्री है आप सभी साथियों के लिए। कौन सा पार्ट है यह? पार्ट थर्ड है, जिसमें आपको एक अपनी कॉपी बनाना है छोटी सी, जिसमें मैं आपको जितने भी आवश्यक biology हो या फिर आपका chemistry हो या फिर आपका फिजिक्स हो, उसके जितने भी जो इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं, जो वन लाइनर फैक्ट के तौर पर मैं आपको बताना चाहूँगा, आप सभी इसे नोट डाउन जरूर कीजिएगा और याद जरूर कीजिएगा। अपने जो आप लोग जहाँ पर स्टडी करते हैं उसके सामने इसे लगा लीजिएगा, ताकि हम लोग इस चीज़ों को बार-बार देखें और वो बार-बार आपको याद हो जाए, ताकि ये वन नंबर जो एक नंबर से हम डिसक्वालीफाई होते थे तो अब उस एक नंबर से हम लोग क्वालिफाई होंगे। तो चलिएगा सेशन स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा पौधे में सबसे बड़ा पौधा कौन सा है, उसका जो है सबसे छोटा कौन सा है, तो इन सभी पर हम लोग चर्चा करेंगे और महत्वपूर्ण जो है जानकारी जानेंगे। तो सबसे बड़े पुष्प की बात कर ले तो रेफ्लेसिया होता है। कौन सा? सबसे बड़े पुष्प की बात कर ले तो कौन सा होता है? रेफ्लेसिया होता है। सबसे छोटे पुष्प की बात कर ले तो उल्फिया होता है। कौन सा होता है? उल्फिया होता है। सबसे कठोर लकड़ी की बात करें तो हार्डविकिया, ठीक है, बायनेटा की एक लकड़ी होती है, वो सबसे क्या होती है? कठोर होती है। सबसे हल्की लकड़ी की बात कर ले तो वो होती है ओक्रोमा की, ठीक है, कौन किसकी होती है? ओक्रोमा की। लागो द, लागो दस बलसन जो है उसका नाम होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, सबसे बड़ा अनावृत्ति वृक्ष जो पूछे, सबसे बड़ा आपको अनावृत्ति वृक्ष पूछे तो आपका यूकेलिप्टस होता है। कौन सा होता है? यूकेलिप्टस होता है। सबसे बड़ा आवृत बीज पौधा पूछे, एक होता है आपका जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर अगर आपको लेमना पूछे, मतलब सबसे छोटा आवृत बीजी पौधे, आवृत बीजी पौधा पूछे, वृक्ष की बात करें तो यूकेलिप्टस, अगर पौधे की बात करें तो आपका लेमना होता है। सबसे लंबा वृक्ष बात करें, क्या बात करें? सबसे लंबा वृक्ष आपका सिकोना का होता है। किसका होता है? सिकोना का होता है। सबसे बड़ा बीज की बात करें तो वो होता है आपका लोडोसिया का बीज। सबसे छोटे बीज के बार बात करें तो आपका आर्किड्स का होता है। किसका होता है? आर्किड्स का होता है। सबसे बड़ा बीजांड की बात करें तो साइकस होता है। सबसे बड़ा बीजांड होता है कौन सा होता है? तो साइकस होता है। सबसे बड़ी पत्ती की बात कर ले तो आपका विक्टोरिया रिजिया उस पत्ती का नाम है। सबसे बड़ी पत्ती कौन सी होती है? तो सबसे बड़ी पत्ती होती है विक्टोरिया रिजिया। सबसे छोटा पादप कोशिका कौन सा होता है? तो माइकोप्लाज्मा होता है। कौन सा होता है गाइस? माइकोप्लाज्मा होता है।
सबसे लंबा गुणसूत्र कौन सा होता है? तो सबसे लंबा गुणसूत्र आपका ट्राइलिसियम होता है। कौन सा होता है? ट्राइलिसियम होता है। सबसे छोटा गुणसूत्र शैवाल को होता है और शैवाल के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहा जाता है। आगे देखिएगा, सबसे ज़्यादा गुणसूत्र वाला पौधा कौन सा है? ओफियो ग्लोसेस जो है, ग्लो, ग्लोसेसम जो पौधा होता है उसमें सबसे ज़्यादा गुणसूत्र होते हैं। सबसे बड़े फूल की बात करें तो लोडोसिया का सबसे बड़ा फूल होता है। आगे देखिएगा, जीवित जीवाश्म कौन सा होता है? तो जिसे हम लोग कहते हैं साइकस। जीवित जीवाश्म कौन सा होता है? साइकस होता है। सबसे छोटा पौधे की, सबसे छोटे शैवाल की बात करें कोलेमाइडोमोनास होता है। कौन सा होता है? क्लेडोमाइनो, क्लेडोमाइडोमोनास होता है। ठीक है, आगे चलते हैं, सबसे बड़ा शैवाल तो वो होता है आपका माइक्रो सिस्टम्स होता है। ठीक है, तो ये सारे आपको नोट करना है एक कॉपी में। चलिए आगे देखिएगा, आगे हम लोग जानते हैं कांच, जो फिजिक्स का एक टॉपिक आपको या फिर biology में पूछा जाएगा, कांच में रंग देने वाले पदार्थ कौन-कौन से होते हैं। कांच में रंग देने वाले पदार्थ, देखिए गहरा नीला रंग कौन देता है? तो गहरा नीला रंग कोबाल्ट ऑक्साइड देता है। गहरा नीला रंग कोबाल्ट ऑक्साइड देता है। पीला रंग की बात कर ले तो कैडमियम सल्फेट देता है। कौन देता है? कैडमियम सल्फेट देता है। हरा क्या होता है? सोडियम क्रोमेट। हरा रंग जो देता है वह सोडियम क्रोमेट देता है। लाल रंग की बात कर ले तो मैग्नीज डाइऑक्साइड देता है। कि रेड जो कलर होता है वह देता है आपका मैग्नीज डाइऑक्साइड देता है। चटक लाल रंग, चटक लाल रंग क्यूप्रस ऑक्साइड कौन देता है? क्यूप्रस ऑक्साइड जो कलर देता है चटक लाल रंग का कलर देता है। नारंगी लाल रंग का रंग को देता है तो आपका सिलेनियम ऑक्साइड, नारंगी लाल रंग का कलर देता है सिलेनियम ऑक्साइड। पिपो आपका पीकॉक नीला कलर, कौन सा? पीकॉक नीला कलर क्यूप्रस ऑक्साइड देता है। कौन देता है? क्यूप्रस ऑक्साइड देता है। नींबू जैसा पीला रंग देता है आपका कैडमियम सल्फाइड। कौन देता है? नींबू जैसा पीला रंग कैडमियम सल्फाइड देता है। भूरा जो रंग है वह फेरिक ऑक्साइड देता है। भूरा रंग कौन देता है? तो भूरा रंग फेरिक ऑक्साइड देता है। रूबी जैसा लाल रंग कौन देता है? तो गोल्ड क्लोराइड जो रंग, गोल्ड क्लोराइड जो है रूबी जैसा लाल रंग देता है। ठीक है, और प्रदीप्तशील पीला रंग फेरिक लवण के कारण होता है। ठीक है, ये सारे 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 इंपॉर्टेंट है गाइस, 101% ऐसे ही क्वेश्चन जो है आपको वन लाइनर तौर पर पूछे जाएंगे।
कांच के प्रकार और उनके उपयोग, जैसे कि कैमरे में कौन सा लेंस का यूज़ होता है, कौन से कांच का यूज़ होता है, तो ये सारा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए अगर फ्लंट कांच की बात करें तो फ्लंट कांच जो होता है वह कहाँ कहाँ यूज़ में लाया जाता है, तो फ्लंट कांच आपके कैमरे में, दूरबीन में, लेंस में, किसमें, कैमरे में, जो आप लोग कैमरा खींचते हैं ना उसमें फ्लंट कांच होता है। दूरबीन में जिससे आप लोग दूर की वस्तु को देखते हैं ना, आपको बहुत नज़दीक दिखाई देती है, उसमें भी आपका फ्लंट क्या कांच होता है। आपका पायरेक्स की कांच की बात करें तो प्रयोगशाला में जो उपकरण होते हैं, जो आपने देखा होगा बर्नर बने होते हैं, वो उसमें कौन सा कांच होता है, तो पायरेक्स कांच होता है। सोडा कांच की बात करें तो आपके ट्यूबलाइट, जो घरों में आपके ट्यूबलाइट बनते हैं और जो बोतल होती है वो जो होती है आपका सोडा कांच की बनी होती है। कौन से कांच की बनी होती है, सोडा कांच की बनी होती है। क्राउन कांच की बात करें तो विद्युत जो बल्ब बने होते हैं, विद्युत के जो पीले वाले बल्ब बने होते थे वह क्राउन कांच के, उसके ऊपर एक देखा होगा कांच की परत चढ़ी होती है, तो वह क्राउन कांच की परत होती है। और विद्युत बल्ब जो है वह टंगस्टन भरा होता है, उसके अंदर जो फिलामेंट होता है ना, वो गोल गोल राउंड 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 वाला इस तरीके से, तो वो फिलामेंट भरा होता है। और ये बल्ब होता है, ठीक है, ये बल्ब होता है, ये कांच जो होता है वो क्राउन कांच होता है और जो अंदर भरा होता है वह टंगस्टन भरा होता है। चलिए क्रूप कांच की बात करें तो जो धूप में चश्मे आप लोग देखिएगा, अभी गर्मी चल रही है तो गर्मी में जो आप लोग चश्मे पहनते हैं ना, जो कांच होते हैं, तो वह आपके क्रूस कांच के बने होते हैं। आगे देखिएगा आपका पोटास कांच की बात कर ले तो कांच के बर्तन बनाने के लिए पोटास कांच का यूज़ किया जाता है। किस कांच का? पोटास कांच का यूज़ किया जाता है। मृदुतक कांच की बात करें, मृदु कांच की, तो परख नली बनाने में आपका मृदु कांच का उपयोग करते हैं। कौन से कांच का? मृदु कांच का उपयोग परख नली बनाने में करते हैं। आगे देखिएगा विभिन्न जो है विभिन्न माध्यम जैसे कि ध्वनि की चाल किस किस माध्यमों में कितनी होती है, इसे एक नोट डाउन करिएगा। वायु में अगर ध्वनि की चाल आपसे पूछा जाए तो 332 मीटर प्रति सेकेंड होता है, three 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 hundred thirty two metre प्रति सेकेंड होता है। दो सौ उनसत्तर आपका 1269 मीटर प्रति सेकेंड हाइड्रोजन में ध्वनि की चाल होती है। आपको अधिकतर एग्जाम में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है आपका वायु में ध्वनि की चाल पूछा जाता है। अगर जल की, जल में ध्वनि की चाल पूछा जाए तो 1483 होती है। 1533 किस में होती है? समुद्र में होती है। पारे में बात करें, कांच में बात करें, ठीक है, आपसे पूछा जाएगा कि वायु में ध्वनि की चाल क्या होगी और आपके लोहे में, स्टील में का जो है आपकी चाल कितनी होगी ध्वनि की, तो सबसे ज़्यादा होती है आपके स्टील में, ये आपको पता है। चलिए अब प्रमुख रोग देखिएगा, उसमें हम लोग कौन-कौन से टीके का यूज़ करते हैं, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है सर, इसे नोट जरूर करेगा अगर आप लोग के पास कॉपी होगी, ठीक है। तो देखिए अगर हम लोग टीबी का टीका लगाते हैं तो हम लोग कौन सा टीका लगाते हैं? बीसीजी का टीका लगाते हैं, ठीक है। अगर हमें टीबी हो चुका है तो हमें कौन सा टीका लगाया जाता है? तो बीसीजी का टीका लगाया जाता है। अगर आपको डिप्थीरिया है, टिटनेस है, तो हम लोग डीपीटी, डिप्थीरिया टिटनेस, ठीक है, डिप्थीरिया टिटनेस का जो हम लोग टीका लगाएंगे D T P, D P, ठीक है, डी और ये टी और ये पी, ठीक है, डिप्थीरिया ये होगा। डीपी आपका डीपीटी का टीका और जो है काली खांसी में भी लगाते हैं, काली कुकर खांसी में। मास्क खसरा में कौन सा, तो एमएमआर कौन सा हम लगाएंगे, उसे हम लोग एमएमआर का टीका लगाएंगे। पोलियो होगा तो पोलियो वैक्सीन लेते हैं, अगर पोलियो आपको पता है इसलिए छोटे बच्चों को पोलियो पिलाया जाता है, अगर पोलियो ना पिलाया जाए तो ठीक है कैसे हो जाते हैं वो, विकलांग वगैरह हो जाते हैं। टाइफाइड में हम लोग जो है टाइफाइड वैक्सीन टी ए बी लगाते हैं, ठीक है, टाइफाइड में। छोटी माता में रुबेला वैक्सीन लगाते हैं, कौन सी आपका छोटी माता में रुबेला वैक्सीन लगाते हैं। और जर्मन आपका जर्मन खसरा में रुबेला ही वैक्सीन लगाते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए कुछ पीएच मान जो आपको पता होना चाहिए, ऑब्वियसली जो एग्जाम में आते हैं वही पीएच मान आपके लिए लाया है मैंने। अगर जल का आपको पता है वाटर क्या होता है सर जी, उदासीन होता है, ना ही वह अम्ल होता है ना ही वह स्वाद होता है, वह तो आपका उदासीन होता है। तो उदासीन क्या होता है, तो उदासीन अगर सेवन जिसका पीएच मान हो वो उदासीन होता है। अगर सेवन के बाद अगर कोई भी पीएच मान हो वह तो होता है क्षारीय, और सात से कम हो तो वो होता है अम्लीय, ठीक है, एसिड और बेस। देखिए सिरके की बात कर ले तो सिरके का पीएच मान होता है 2.4, कितना होता है 2.4 होता है। शराब की बात करें तो 2.8 होता है, इसलिए कहा जाता है कि लीवर को डैमेज कौन करता है, शराब ही करती है। क्यों करती है, क्योंकि इसका पीएच मान कम होता है, ठीक है। इसलिए आपको आपने देखा होगा डॉक्टर भी अधिकतर बोला जाता है, या फिर आप लोग दूध पीते हैं तो आपको बोला जाता है दूध को उबाल कर ही पीना चाहिए। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि आपका दूध का पीएच मान जो है सिक्स समथिंग होता है, तो इसलिए उसको उबाल कर पीते हैं तो उसका वो अम्लीय हो जाता है, इसलिए आपको बोला जाता है कि उसे क्या करें, उबाल कर ही पिए। देखिए दूध का 6.4 होता है, मैंने आपको कहा था 6 के समथिंग मतलब 6.4 होता है। समुद्री जल की बात कर ले तो समुद्री जल कैसा होता है सर जी, खारा, तो इसका पीएच मान कितना होगा, 7.4 होगा। आगे देखिए सर आपका लार की बात कर ले तो लार का पीएच मान क्या होता है आपका 6.5 होता है। कितना होता है, 6.5 होता है। मूत्र की बात कर ले, यूरिया की बात कर ले तो इसका पीएच मान होता है 6, कितना होता है सर, 6 होता है। रक्त की बात कर ले तो मैंने ब्लड के बारे में आपको काफ़ी अच्छे से पढ़ाया है, 7.4 इसका पीएच मान होता है। और नींबू की बात कर ले तो नींबू का पीएच मान होता है 2.2 होता है। कितना होता है गाइस, 2.2 होता है। कॉफ़ी का पीएच मान क्या होता है तो 4.5 होता है और 4.5 से लेकर 5.5 होता है। चलिए इसलिए आपको कॉफ़ी और चाय पीने के लिए मना किया जाता है क्योंकि ये इसका पीएच मान कब होता है। बियर का पीएच मान सिक्स फोर से लेकर फाइव तक होता है। टमाटर जूस का जो पीएच मान 6.5 से लेकर 5.5 तक होता है, ठीक है। तो ये आपकी ट्रिक की बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है गाइस। क्लास कैसी लगी नीचे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। आप सभी साथी, जितने भी साथी समाधान स्टडी से जुड़े हैं, आप लोग एक थम्सअप जरूर करना है वीडियो के नीचे, और आपको इससे कितनी सीख मिल रही है और कितना आपके लिए इंपॉर्टेंट है नीचे कमेंट्स बॉक्स में आपको कमेंट्स करके बताना है। जय हिंद, नमस्ते। अगर आपको सेशन अच्छा लगे, सेशन पसंद आए तो नर्सिंग एग्ज़ाम के लिए आप लोग लाइक ज़रूर कर सकते हैं। जय हिंद, नमस्ते, राधे राधे।